हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Target Govt Post में। दोस्तों यूपी बीएड प्रवेश परीक्षा की पूरी कंप्लीट तैयारी के लिए आप सभी लोग जुड़ सकते हैं। नीचे दी गई रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दबा करके और बगल में दी गई बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि आने वाले सारे वीडियोस, लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको समय से मिल पाए। आवश्यक सूचना एग्जाम से रिलेटेड 8 मई की आप सभी के लिए। दोस्तों एग्ज़ाम डेट क्या है और गुरुवार को पूछे गए प्रश्न, जो कि कुलपति से पूछे गए प्रश्न हैं और ये विद्यार्थियों ने, छात्रों ने पूछे हैं। तो इन छात्रों ने जो प्रश्न पूछे हैं तो उनको इसके क्या उत्तर मिले हैं और कब से परीक्षाएँ हो सकती हैं, एग्ज़ाम डेट भी बताई गई है। तो दोस्त-, दोस्तों इस पूरी वीडियो का अंत तक वॉच करिएगा, क्योंकि कुछ ज़रूरी बातें भी हम बताने वाले हैं जो कि कुलपति ने बोला है कि इन बातों को ध्यान में रखें, ठीक है। तो वो भी आपको ध्यान में रखनी है बातें। तो चलिए पहले देखेंगे न्यूज़ अपडेट आपकी क्या है, ठीक है। और अगर आप इस न्यूज़ को देखना चाहें, ऑथेंटिक न्यूज़ है, कोई फेक नहीं है, आप दैनिक जागरण का न्यूज़पेपर लें, पेज नंबर 7 पे जाएं, कानपुर दैनिक जागरण, आप वहां पर देख सकते हैं, जो कि सी एस जे एम यूनिवर्सिटी है और उनके कुलपति द्वारा ये बात कही गई है, ठीक है। चलिए, तो प्रश्न ये पूछे गए थे, मैं केवल बात करूंगा बीएड परीक्षा की, ठीक है। तो बीएड परीक्षा कब होगी ऐसा पूछा गया था और स्टूडेंट के नेम भी दिए हैं, ठीक है। तो चलिए बीएड की अगर बात करें तो इन्होंने ये बोला है कि जो बीएड है, बीएड की परीक्षा को लेकर के तैयारी जो है पूरी कर ली गई है और उसकी योजना भी बनी है। तो बीएड की जो परीक्षा है 15 जून से कराने की योजना बनी है, ठीक है। और इनका ये भी कहना है कि लॉकडाउन खत्म होते ही विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर सूचना आ जाएगा। अब यहाँ पर मैटर ये आता है कि बहुत सारे मेरे को कमेंट ये भी आए थे, यानी 7 मई की जो मैंने अपडेट डाली हुई थी कि ऐसा कुछ यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अपडेट नहीं है। तो भाई मेरे लॉकडाउन चल रहा है, जब कर्मचारी आएंगे नहीं, ठीक है, तो फिर अपडेट कैसे अपडेट हो पाएगी, क्लियर है। तो भाई सहमत हुआ करो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करो, जिससे कि आपको आगे आने वाली वीडियो और समय से मिल पाए, ठीक है। तो भाई और बात ये समझेंगे कि जो 15 जून बोली गई है डेट, तो इनका दी ये कहना है कि 15 जून से कराने की तैयारी है, ठीक है, एग्ज़ाम। तो 15 जून से नहीं, 15 जून के बाद भी हो सकती है डेट। 15 जून से इनकी तैयारी हो जाएगी कि हम एग्ज़ाम करा सकते हैं। अच्छा, तैयारी के लिए तो बोला गया है कि तैयारी पूरी है, लेकिन हमारा मानना ये कि अभी कर्मचारी नहीं पहुंच रहे हैं यूनिवर्सिटी, लेकिन धीरे-धीरे जो है इन-, इनके जो कर्मचारी हैं उनको बुलाया जा रहा है और जो तैयारियां हैं वो धीरे-धीरे पूरी की जा रही हैं, ठीक है। तो उसको लेकर के कुलपति जी ने कुछ कहा है, जिन बातों को आपको ध्यान में रखना है, कुछ छोटी सी बातें हैं। उनका कहना है कि विश्वविद्या-, विश्वविद्यालय प्रशासन 15 जून से परीक्षा कराने के लिए पूरा तैयार है, ठीक है। ऐसा इसलिए बोला गया है कि ये मान मान के चलिए आपकी 99% चांसेस हैं कि आपकी जून में जो है परीक्षा संभावित है, ठीक है। लेकिन एक परसेंट चांसेस नहीं है। क्यों? क्योंकि इसलिए कि अभी लॉकडाउन चल रहा है और लॉकडाउन इसके बाद भी बढ़ सकता है, ठीक है। स्थिति अगर सामान्य रहती है तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्ज़ाम आपका होगा, जून में ही कराया जाएगा, जैसा कि आपको पहले अपडेट दी गई थी। तो उसी को लेकर के ये भी बोला गया कि परीक्षा का जो प्रारूप है वो नहीं बदलेगा, जैसे परीक्षा होती रही है वैसे ही होगी, ऐसा भी कहा है। और ऑनलाइन ना करा करके परीक्षा जो है वो ऑफलाइन मोड पे कराई जाएगी, ठीक है। और पेपर की अवधि पूरे तीन घंटे की रहेगी, ये भी आप समझ लीजिए, क्लियर है। और आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है जो कि हम बताने वाले हैं कि छात्र और जो छात्राएं हैं वो पूरी तरह से शारीरिक दूरी बना के रखें, जिसको बोलते हैं सोशल डिस्टेंसिंग, ठीक है। और मास्क और सैनिटाइज़र का ध्यान रखें। घर पर अपनी जो है वो ठोस तैयारी आप करते रहें, बाकी ऑनलाइन माध्यम से आपको जो तैयारी मिल रही है उसको भी आप बना के अच्छे से प्रिपेयर करें, ठीक है भाई। तो भाई वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। जो अपडेट मेरे को मिली मैंने आठ मई की आपको अपडेट दे दी। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाकी आपकी जो क्लासेस हैं वो एक बार बताना चाहूँगा कि आज की क्लासेस आपको इवेंट में मिल जाएंगी। आप हमारे होम पेज पे जाएंगे, चैनल के होम पेज पे, वहाँ पर आपको जो जो क्लासें आज होनी है उनके इवेंट लगे हुए हैं। आप देख लीजिए किस किस टाइम पे क्या क्या कौन कौन सी क्लास होनी है। तो आज के सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि आज जो क्लास ग्यारह बजे से आपकी होगी वो होने वाली है जीके की पचास प्रश्न जिसमें मिलते हैं आपको परीक्षा के लिए संभावित प्रश्न। बारह बजे से आपको जो क्लास मिलेगी वो हिंदी की क्लास मिलेगी, और शाम को साढ़े नौ बजे से जो आपकी क्लास होगी वो रीजनिंग प्रैक्टिस क्लास होगी, जिसमें आपको रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट करवाए जाएंगे, क्योंकि रीजनिंग में अच्छे खासे मार्क्स आप गेन कर सकते हैं। यानी बोले तो पचास में पचास भी आप मार्क्स, सॉरी पचास में पचास तो कहेंगे क्वेश्चन के लिए, लेकिन मार्क्स की अगर बात करेंगे तो हंड्रेड मार्क्स, ठीक है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो जाते थे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। आपको शुभ हो।